ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे Vastu Gyan Ganga YouTube channel पर। आज मैं आपको अमावस्या का महोपाय बता रहा हूँ। इस बार अमावस्या दो दिन की है और बड़ी अमावस्या है। दोस्तों, अमावस्या के दिन पितरों की पूजा का विशेष महत्व होता है और व्यक्ति को पितरों की पूजा करनी चाहिए। अगर आपके ऊपर पितृदोष है तो कई प्रकार की परेशानियों का सामना आपको करना पड़ सकता है। इसलिए विशेष रूप से ध्यान रखें, जब भी महीने में अमावस्या आती है आपको पितरों की पूजा जरूर करनी चाहिए। पितृ अमावस्या के दिन गंगा स्नान का महत्व होता है, तो इस दिन जल में थोड़ा सा गंगा जल डाल करके स्नान करें। उसके बाद में सूर्य देव को अर्घ दें। फिर आप पितरों की पूजा करें, पितरों के नाम से ग्रास निकालें, पितरों के नाम से तर्पण करें। इससे आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। इस दिन गौ माता का जो ग्रास निकालें वह गौ माता को तुरंत खिला करके आएँ। उसके बाद ब्राह्मण को भोजन कराएं। ब्राह्मण भोजन कराते समय आप उनसे निवेदन करें कि आप भोजन स्वीकार करें और पितरों से प्रार्थना करें कि हे पितृदेवता, आप हमारे ऊपर अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखें। इससे पितृदोष दूर होता है। इस दिन भगवान शिव का और भगवान कृष्ण की पूजा करनी चाहिए। भगवान शिव का अभिषेक करें, इससे हर प्रकार की परेशानियां दूर हो जाती हैं। जो व्यक्ति इस दिन लड्डू गोपाल जी को स्नान कराते हैं और तुलसी दल अर्पण करते हैं, उनकी प्रत्येक मनोकामना पूरी हो जाती है। भगवान का आशीर्वाद प्राप्त होता है। अगर आपके ऊपर पितृदोष है तो कई प्रकार की परेशानियों का सामना आपको करना पड़ सकता है, जैसे शरीर में कोई ना कोई परेशानी होना, घर में कोई लड़ाई झगड़े हर समय होना, साथ ही पैसा ना रुकना, वंश वृद्धि ना होना और अनेक प्रकार की उलझनें आपको आ सकती हैं। इसलिए प्रत्येक अमावस्या को अगर आप पूजा करते हैं तो आपकी मनोकामना पूरी होगी। इस दिन तुलसी माता की पूजा जरूर करें। फिर आप दीपदान करेंगे। पहला दीपक तुलसी माता के सामने, दूसरा भगवान विष्णु के सामने, तीसरा पितृ देवताओं के सामने, चौथा भगवान शिव के सामने और पांचवा दीपक गौशाला में। अगर जला के आएँ तो आपको जरूर जला करके आना चाहिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो देखना कितनी जल्दी आपकी किस्मत बदलती है। पितृ प्रसन्न होकर के आशीर्वाद देंगे और आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। मुझे उम्मीद है आपको ये जानकारी बहुत ही अच्छी लगी होगी। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में बेल आइकन बटन को दबाएं हर वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। मेरे चैनल पर आपको त्योहारों से रिलेटेड हर प्रकार की वीडियो प्राप्त होती रहेंगी। ओम नमः शिवाय कमेंट में जरूर लिखें।